Hi everyone, welcome to Deesha classes. और मैं उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी और आपकी किसी न किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में ज़रूर हेल्पफुल होंगी। आज हम कोई भी टॉपिक कवर नहीं करेंगे। आज की वीडियो हमारी है how to study Philip Kotler's marketing management book. तो आज हम डिस्कस करेंगे कि भी बहुत सारे बच्चों को यही नहीं समझ आता कि भी अगर उन्हें मार्केटिंग सब्जेक्ट को कवर करना है फिलिप कोटलर की बुक में से तो वह कैसे कवर करें, क्योंकि जब मैं खुद स्टूडेंट थी, मैं खुद पढ़ना चाहती थी फिलिप कोटलर की बुक को, तो मुझे भी समझ नहीं आया कि भी किन चैप्टर से मैं स्टार्ट करूं या क्या अच्छा तरीका है फिलिप कोटलर को कवर करने का। तो इसीलिए मैंने सोचा कि भी एक वीडियो इसके ऊपर भी बना देती हूँ जिससे बच्चों को हेल्प मिले कि भी फिलिप कोटलर को अगर वो पढ़ना चाहते हैं तो वो किस तरीके का पैटर्न फॉलो करें उसको पढ़ने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं। ये पूरा जो है हमारा मार्केटिंग की बुक जो फिलिप कोटलर है उसका कंटेंट है कि भी उसमें चैप्टर कैसे हैं। अगर हम टोटल चैप्टर्स की बात करें तो टोटल तेईस चैप्टर्स हैं। अब मैं आपको तरीका बताती हूँ कि कैसे आप इनको कवर करें या कौन से चैप्टर्स को पहले कवर करें या कैसे बच्चे को ईजी हो जाएगा कि भी एक उसे पैटर्न पता चल जाएगा कि भी कैसे चैप्टर्स इंटर रिलेटेड हैं आपस में, कैसे किन चैप्टर्स को वो पहले कवर करे या कौन से चैप्टर किससे रिलेटेड हैं। अगर हम बात करें तो आप देखें जो पार्ट वन है, पार्ट वन में आपको तीन चैप्टर्स दिखाई देंगे, चैप्टर वन टू थ्री। तो अगर आप चैप्टर वन की बात करेंगे तो चैप्टर वन है defining marketing for new realities. आप इसमें बेसिक सा मार्केटिंग के बारे में जो इंट्रोडक्शन होता है उसको स्टडी करेंगे। मार्केटिंग क्या होती है, मार्केटिंग के फोर पीज क्या है या मार्केटिंग के न्यू रियलिटीज़ क्या है, होलिस्टिक कंसेप्ट ऑफ मार्केटिंग क्या है या मार्केटिंग कैसे इवॉल्व हुआ, कैसे मार्केटिंग का इवोल्यूशन हुआ। तो जो बेसिक सा इंट्रोडक्शन है मार्केटिंग का वो आप फर्स्ट चैप्टर में कवर करेंगे, जो है हमारा defining marketing for the new realities. Clear? ये हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट है, हमारी मार्केटिंग की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। दूसरा चैप्टर हमारा होगा जो भी मार्केटिंग से ही रिलेटेड होगा, developing marketing strategies and plans, कि भी जो कंपनीज हैं वो अपनी मार्केटिंग की स्ट्रेटजीज को या प्लान्स को कैसे बनाती हैं, क्या तरीका होता है या कितने टाइप के उनके स्ट्रेटजीज और प्लान्स होते हैं। तो ये भी बेसिक सा आपको मार्केटिंग के बारे में ही बताने वाला चैप्टर है। थर्ड है creating long term loyalty relationships. फिर तीसरा भी आपको यही बताएगा कि मार्केटिंग में आप कैसे लॉन्ग टर्म लॉयल्टी वाले रिलेशनशिप्स को बिल्ड कर सकते हैं लॉयल्टी से रिलेटेड। तो बेसिक्स अगर हम पार्ट वन की बात करें तो वो आपको मार्केटिंग की ही नॉलेज दे रहा है या मार्केटिंग से रिलेटेड ही चैप्टर्स जो बेसिक इंट्रोडक्शन है उनसे रिलेटेड तीन चैप्टर्स इसमें हैं। फिर जब आप फर्स्ट चैप्टर मार्केटिंग का करते हैं तो उसमें आप एक टर्म सुनते हैं मार्केटिंग मिक्स।
या बेसिक सी जो आप नॉर्मल बुक्स में भी टर्म सुनते हैं, मार्केटिंग मिक्स के फोर पीज हैं। अगर उन फोर पीज की अगर आप बात करेंगे तो वो फोर पीज कौन से कौन से हैं हमारे पास? वो हमारे पास है प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन। ये फोर पीज हैं मार्केटिंग मिक्स के, जिनके इर्द गिर्द हमारी पूरी मार्केटिंग चलती है। अगर आपको अच्छे से मार्केटिंग करती है करनी है तो आपको इन फोर पीज को अच्छे से डील करना है। जो हमारा है प्रोडक्ट, क्योंकि मार्केटिंग में आप प्रोडक्ट की ही तो मार्केटिंग करते हैं, प्रोडक्ट से रिलेटेड ही उसका प्राइस होता है, उसकी प्लेस होती है कि कैसे आप उसकी मार्केटिंग करेंगे, कैसे डिलीवरी करेंगे, कैसे उसको कस्टमर्स तक पहुंचाएंगे। और फोर्थ भी होता है प्रमोशन की कैसे आप अपने प्रोडक्ट को जिसकी आप मार्केटिंग कर रहे हैं उसको प्रमोट करेंगे, उसकी सेल्स को इंक्रीज करेंगे। तो ये फोर मार्केटिंग मिक्स के फोर पीस हैं। अब आप देखें, आपने फर्स्ट पार्ट कवर कर लिया जो बेसिक सा किससे रिलेटेड था, हमारी मार्केटिंग का इंट्रोडक्शन था कि भी कंपनीज के लिए मार्केटिंग क्या होती है, किन किन चीज़ों की मार्केटिंग की जाती है, या क्या जो मनी का सर्कुलेशन है जो हमारी पूरी इकोनॉमी है उसमें क्या होता है, या न्यू पी क्या है मार्केटिंग के, कंसेप्ट क्या है मार्केटिंग के, कैसे मार्केटिंग इवॉल्व हुआ है, ये बेसिक सी चीज़ें या मार्केटिंग की स्ट्रेटेजीज और प्लान्स को कैसे बनाया जाता है, वो सब हमने फर्स्ट पार्ट के तीन चैप्टर्स में कवर कर लिया। उसके बाद अब आप क्या करें, आप फर्स्ट पी को उठाएं, प्रोडक्ट। अब जब आपने फर्स्ट पी उठाया प्रोडक्ट, तो आप सीधा पहुंच जाएं क्रिएटिंग वैल्यू पे, फिफ्थ पार्ट पे। सेकंड, थर्ड और फोर्थ को अभी आप छोड़ दें। अभी हमने फर्स्ट पी जो हमारा था प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को हम बोलते हैं क्रिएटिंग वैल्यू, कि भी आप वैल्यू ही तो क्रिएट कर रहे हैं कस्टमर्स के लिए। अगर प्रोडक्ट है तो वो कस्टमर को कुछ वैल्यू प्रोवाइड करवाएगा। अगर हम प्रोडक्ट की बात करें तो प्रोडक्ट से रिलेटेड तीन चैप्टर है। चैप्टर थर्टीन प्रोडक्ट स्ट्रेटजी से रिलेटेड, प्रोडक्ट क्या होता है, कितने टाइप्स के हैं, क्या लेवल्स हैं, क्या प्रोडक्ट की स्ट्रेटजीज होती हैं, सब कुछ। फिर दूसरा है सर्विसेज से रिलेटेड, जो हमारा फोर्टीन चैप्टर है। गुड्स के अलावा सर्विसेज भी हमारा एक पार्ट है, सर्विसेज की भी हम मार्केटिंग करते हैं, या जब हम बात करते हैं what is marketed, तो दस चीज़ें हैं टोटल जिनकी मार्केटिंग की जाती है। गुड्स के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में हमने यहाँ पढ़ लिया, सर्विसेज का अलग से एक चैप्टर दे रखा है PHILIP KOTLER की बुक में। तीसरा जो फिफ्टीन चैप्टर है हमारा वो है इंट्रोड्यूसिंग न्यू मार्केट ऑफरिंग्स। जो न्यू प्रोडक्ट की डेवलपमेंट होती है उसका क्या प्रोसेस है, या न्यू प्रोडक्ट ही क्या होता है कंपनीज के लिए, किसको हम बोलेंगे कि भी ये उनका न्यू प्रोडक्ट है। तो ये तीन चैप्टर्स प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको PHILIP KOTLER की बुक में मिलेंगे। तो सबसे पहले आपने बेसिक सा मार्केटिंग के बारे में पढ़ा पार्ट वन में, जो पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर और थर्ड चैप्टर में आपने देखा। उसके बाद आप सीधा फर्स्ट चैप्टर का ही मार्केटिंग मिक्स के जो फोर पीस हैं उनको पकड़ लें। उनको पकड़ने के बाद आपने पहले उठाया प्रोडक्ट को, तो प्रोडक्ट के तीन चैप्टर्स को आप कवर करेंगे, तीन चैप्टर्स प्रोडक्ट के कवर कर लिया आपने। अब आ जाए दूसरे पी पे जो हमारा है प्राइस।
प्राइस से रिलेटेड आपको PHILIP KOTLER की बुक में एक ही चैप्टर है जो है chapter sixteen, developing pricing strategies and programs. एक ही चैप्टर है पूरी PHILIP KOTLER की बुक में जो प्राइस से रिलेटेड है। तो आपने क्या किया, प्रोडक्ट को भी कवर कर लिया, इससे रिलेटेड हमारे टोटल कितने चैप्टर्स हैं, थ्री चैप्टर्स हैं, और प्राइस से रिलेटेड एक चैप्टर है, इसको भी हमने कवर कर लिया। क्लियर? तो आपकी जो फिफ्थ पार्ट है वो भी कवर हो गया। अब आप देखें कि भी आपका जो फिफ्थ पार्ट वन भी कवर हो गया और पार्ट फिफ्थ भी कवर हो गया। पार्ट फिफ्थ में आपने प्रोडक्ट के तीन चैप्टर कर लिए, एक चैप्टर आपने प्राइस का कर लिया। क्लियर? फिफ्थ पार्ट होने के बाद अब आप पकड़े प्रमोशन को। प्रमोशन को आप पकड़ सकते हैं। प्रमोशन का है कम्युनिकेटिंग वैल्यू। जो आपने वैल्यू बनाई है, जो प्रोडक्ट बनाया है, उसका एक प्राइस भी सेट कर लिया, अब आपको उसको कम्युनिकेट भी तो करना है, लोगों तक बताना भी तो है कि भी ये हमारा प्रोडक्ट है, ये ये हमारी सर्विसेज हैं, इन चीज़ों की हम मार्केटिंग करें। तो फिर आप पकड़ें कम्युनिकेशन को। जब आप प्रमोशन वाली जो हमारा थर्ड पी आप इसे मान सकते हैं, प्लेस को आप नीचे कर दें, ये हो गए फोर पीस आपके। तो आपने पकड़ा प्रमोशन को, तो प्रमोशन को हम बोल सकते हैं कम्युनिकेशन, कि भी आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हैं। तो जब आप कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड आपके पास मिलेंगे आपको चार चैप्टर्स। चार चैप्टर्स में अब कम्युनिकेशन जब आप या प्रमोशन की बात करें तो पहला तो आपको मार्केटिंग कम्युनिकेशन के बारे में एक चैप्टर मिलेगा बेसिक सा। उसके बाद आप मास कम्युनिकेशन कैसे कर सकते हैं, एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं, सेल्स प्रमोशन कर सकते हैं, इवेंट्स कर सकते हैं, एक्सपीरियंसेस कर सकते हैं। इन सारे ही तरीके, ये तरीके हैं प्रमोशन करने के या अपनी वैल्यू को कम्युनिकेट करने के, इनको आप स्टडी करेंगे। फोर्थ फिर थर्ड आप स्टडी करेंगे कि भी ऑनलाइन जो डिजिटल कम्युनिकेशंस हैं, जैसे ऑनलाइन जो आप अपने प्रमोशन करते हैं प्रोडक्ट का सोशल मीडिया के थ्रू या मोबाइल मोबाइल ऐप के थ्रू, जो भी तरीके हैं ऑनलाइन डिजिटल वाले, उनको आप थर्ड चैप्टर में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये देखो तीनों ही अभी तक क्या है, प्रमोशन से रिलेटेड है या हम कह सकते हैं कम्युनिकेशन से रिलेटेड। फोर्थ हमारा है पर्सनल कम्युनिकेशंस, जैसे डायरेक्ट या डाटाबेस मार्केटिंग क्या होगी, पर्सनल सेलिंग क्या होगी, पर्सनल सेलिंग थ्रू या जो हमारी डायरेक्ट और डाटाबेस मार्केटिंग होती है उसमें भी हम अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं, लेकिन डायरेक्टली हम खुद करते हैं। एडवर्टाइजिंग में कोई और बंदा करता है, लेकिन जब हम पर्सनल की बात कर रहे हैं तो पर्सनल सेलिंग के थ्रू या डायरेक्ट जो मार्केटिंग हम करते हैं विदाउट एनी होलसेलर रिटेलर या डाटाबेस के थ्रू जो हम मार्केटिंग करते हैं। तो ये चार चैप्टर्स आपके किससे रिलेटेड हैं, प्रमोशन से रिलेटेड। तो ये हो गए हमारे चार चैप्टर्स। आपने अब किस पार्ट को कवर कर लिया, पार्ट सिक्स भी आपका क्या हो जाता है, कवर।
तो ये देखें, आपने पार्ट वन कवर कर लिया जिसमें मार्केटिंग का बेसिक सा कर लिया। पार्ट फिफ्थ में आपने प्रोडक्ट और प्राइस दोनों को कवर कर लिया। फिर जो पार्ट सिक्स था उसमें आपने प्रमोशन के चार चैप्टर्स को कवर करा। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा है प्लेस। अगर हम प्लेस की बात करें तो प्लेस में आपको मिलेंगे दो चैप्टर। प्लेस का मतलब है कि भी आप डिलीवरी कैसे करेंगे, डिलीवरिंग वैल्यू। अब उस वैल्यू को जो आपने क्रिएट करी है प्रोडक्ट की या सर्विस की फॉर्म में, जिसका आपने प्राइस भी सेट कर दिया, प्राइस सेट करने के बाद लोगों तक आपने उसका प्रमोशन भी कर दिया कि भी आपने वो जो नॉलेज थी उसकी वो कस्टमर्स तक पहुंचा दी, आपने इन्फॉर्मेशन कस्टमर तक पहुंचा दी, आपने कम्युनिकेट कर दिया कि भी ये हमारा प्रोडक्ट या सर्विस है जिसका ये प्राइस है। अब आपको उसको डिलीवर करना है, जिसे हम बोलते हैं प्लेस, कि भी कैसे वो फाइनल कंज्यूमर तक पहुंचेगा। तो प्लेस से रिलेटेड दो हैं। पहला है मार्केटिंग के जो भी चैनल्स वगैरह हैं उनसे रिलेटेड, कि भी ये हमारे मार्केटिंग के चैनल्स हैं, कैसे उनको मैनेज करना चाहिए, क्या क्या स्ट्रेटेजीज वगैरह हो सकती है। दूसरा चैप्टर है इन्हीं मार्केटिंग चैनल्स को हम डिटेल में करेंगे, जैसे रिटेलिंग है, होलसेलिंग है या लॉजिस्टिक्स है, जो भी आपको ट्रांसपोर्टेशन वगैरह का देखना पड़ता है। तो दो चैप्टर्स जो हमारा पार्ट सेवन है उसमें आपके कवर हो जाएंगे प्लेस से रिलेटेड। प्लेस से रिलेटेड आपके हो गए दो चैप्टर्स। तो दो चैप्टर्स ये कवर करने के बाद आपका पार्ट सेवन भी कंप्लीट हो जाता है। तो आप ये देखें, पार्ट वन हो गया, पार्ट फाइव हो गया, सिक्स हो गया, सेवन हो गया। अब आप आ जाएं जो हमारा एक लास्ट पार्ट है पार्ट एट। अगर पार्ट एट की बात करें तो पार्ट एट में एक ही चैप्टर है जिनका किसी से कोई लिंक नहीं है। आप इनके बाद एट चैप्टर एट पार्ट को कवर कर सकते हैं। वो हमारा है कि जब आप लॉन्ग टर्म सक्सेस के लिए, कैसे लॉन्ग रन के लिए होलिस्टिक मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, अगर उसको लॉन्ग रन में सक्सेस चाहिए तो ये चैप्टर इसका किसी से लिंक नहीं है, इसको आप कवर कर सकते हैं। तो आपने क्या किया, अब आपने पार्ट एट को भी कवर कर लिया। पार्ट एट जिसका किसी से कोई लिंक नहीं है, अलग चैप्टर है और लास्ट चैप्टर है, पार्ट एट भी आपका कवर हो गया। तो अब आप देखें कि भी fifth fifth sixth seventh eighth ये हम कर चुके हैं, पार्ट वन भी हमने कर लिया। अब बचते हैं सेकंड, थर्ड और फोर्थ, तीन पार्ट्स हमारे बचते हैं। इन तीन पार्ट्स में से पहले आप उठा लें पार्ट टू को। पार्ट टू जब उठाएंगे आप तो आप उसमें मार्केटिंग से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशंस को गैदर करेंगे। मींस आप अब मार्केट में जाएंगे। मार्केट के दो चैप्टर्स जो इंफॉर्मेशन से रिलेटेड हैं या डाटा कलेक्शन से रिलेटेड हैं, वो पहला है collecting information and forecasting demand, कि भी आप मार्केट में अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करेंगे या हम कह सकते हैं अपनी डिमांड को फोरकास्ट करेंगे कि मार्केट में हमारे प्रोडक्ट की क्या डिमांड है।
इन चैप्टर्स का आप देखो, आप इनसे कोई रिलेशन नहीं है। आपने क्या किया, पहला चैप्टर उठाया, पहले में आपने देखा मार्केटिंग मिक्स है, मार्केटिंग मिक्स के फोर पीस को उठा लो, उनको पहले कवर कर लो, क्लियर। और इसी पैटर्न को फॉलो करके मैं अपने चैनल पर deesha classes पर PHILIP KOTLER की बुक को कवर कर रही हूँ। तो मुझे बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि मैम आपने फर्स्ट और सेकंड चैप्टर के बाद सीधा थर्टीन चैप्टर करवा दिया। तो उसका यही रीज़न है कि भी हम क्या कर रहे हैं, हम चैप्टर्स को ऐसे ही कवर कर रहे हैं जो एक अच्छा तरीका है चैप्टर्स को कवर करने का, ताकि बच्चे को ईजी समझ आए। इन चैप्टर्स का कोई भी लिंक नहीं है कि भी सेकंड के बाद थर्ड ही होना चाहिए था या थर्ड और फोर्थ मिस हो गए तो आपको थर्टीन समझ नहीं आएगा। वो एक अच्छे से करने का तरीका है कि भी कैसे आप PHILIP KOTLER को ईजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो इसलिए हमने क्या किया, दो चैप्टर्स दो मार्केट की इंफॉर्मेशन से रिलेटेड है कि भी आपको मार्केट की इंफॉर्मेशन को गैदर करना है, वहाँ अपनी डिमांड को फोरकास्ट करना है, या डिमांड फोरकास्टिंग के कितने तरीके हैं, या हम कह सकते हैं मार्केटिंग रिसर्च कि भी आप मार्केट में अपनी मार्केटिंग रिसर्च करते हैं कि भी क्या कंज्यूमर की साइकोलॉजी है, क्या कंज्यूमर आपसे चाहता है। तो जब आप इन दोनों चैप्टर्स को कवर कर लेंगे तो आपका पार्ट टू भी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप देखें कि भी अब आपने क्या करना है, part two complete. Part two में आपके दोनों चैप्टर्स हैं, एक मार्केटिंग रिसर्च का है कि मार्केटिंग रिसर्च क्या होती है, किस चीज़ को हम रिसर्च करते हैं, या मार्केटिंग रिसर्च करने के कितने तरीके हैं। और पहले वाला था डिमांड फोरकास्टिंग के कितने तरीके हैं, या इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के कितने तरीके हैं, कितने टाइप की इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के क्या क्या टाइप्स हैं, जैसे प्राइमरी डाटा है या सेकेंडरी डाटा है, उन चीज़ों का आप फोर्थ चैप्टर फोर्थ चैप्टर में कवर करेंगे। अब पार्ट टू आपका कंप्लीट हो गया। अब आप देखें कि भी अब बात आती है कस्टमर्स की। अब अगर हम कस्टमर्स की बात करें तो हमारे पास तीन टाइप्स के कस्टमर हैं। एक तो कंज्यूमर कस्टमर, कंज्यूमर मार्केट है, जिसमें जो फाइनल उस प्रोडक्ट को यूज करता है, जो कंज्यूमर होता है प्रोडक्ट्स का, उसे हम बोलते हैं कंज्यूमर मार्केट्स। तो सिक्स्थ चैप्टर में आप कंज्यूमर मार्केट को एनालाइज करेंगे कि कंज्यूमर की क्या साइकोलॉजी है, कंज्यूमर का क्या बाइंग बिहेवियर है, उस चीज को। फिर आप देख रहे हैं दूसरा मार्केट कौन सा होता है, वो हमारा होता है बिजनेस मार्केट। जब एक बिजनेस दूसरे बिजनेस के लिए गुड्स एंड सर्विसेज बनाता है, जैसे एक कंपनी दूसरी कंपनी से कुछ मशीन्स परचेज कर रही है या इक्विपमेंट्स परचेज कर रही है, जिनकी हेल्प से वो फाइनल कंज्यूमर का गुड बनाएगी, जो हमारा बिजनेस मार्केट होता है, बी टू बी बिजनेस बोलते हैं जिसको हम। वो चैप्टर है बिजनेस मार्केट वाला कि बिजनेस मार्केट्स के क्या कंज्यूमर्स होते हैं, क्या उनका बाइंग बिहेवियर होता है, सब कुछ। तीसरी जो हमारी मार्केट होती है, अगर हम एक कंपनी के लिए देखें तो कंज्यूमर मार्केट जो फाइनल कंज्यूमर वाली है, जो एक्चुअल में उस प्रोडक्ट को यूज करता है, बिजनेस मार्केट जिसमें हम मशीनरी वगैरह परचेज, एक बिजनेस दूसरे बिजनेस को सेल करता है फर्दर और गुड्स बनाने के लिए, और तीसरी हमारी है ग्लोबल मार्केट। ग्लोबल मार्केट मतलब जब आप अपनी कंट्री की ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज को क्रॉस करके दूसरी कंट्रीज में अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं तो उसे हमने बोला है ग्लोबल मार्केट्स।
और आज के टाइम पे ग्लोबलाइजेशन की वजह से एक प्रोडक्ट एक से ज़्यादा बहुत सारी कंट्रीज में सेल होता है। तो ये तीनों ही चैप्टर्स किससे रिलेटेड हैं? हमारे कस्टमर से रिलेटेड हैं। एक में आप फाइनल कंज्यूमर मार्केट को पढ़ेंगे, दूसरे में बिजनेस मार्केट को पढ़ेंगे और तीसरे में ग्लोबल मार्केट को पढ़ेंगे कि भी कितने टाइप की मार्केट है, कितने टाइप के कस्टमर्स हैं। तो इन तीनों चैप्टर्स का आप देखें किसी से भी कोई लिंक नहीं है। तो अब आप पार्ट थर्ड को कवर कर सकते हैं। अब हमने क्या किया, पार्ट थर्ड कवर कर लिया। अब हमारा बचता है सिर्फ एक पार्ट, वो हमारा है फोर्थ पार्ट। तो ये देखें आप फोर्थ पार्ट। अब फोर्थ पार्ट में किस चीज़ की बात होगी? अब बात हो रही है आपके ब्रांड की, कि भी आपको अपने प्रोडक्ट का एक ब्रांड बनाना है। ब्रांड बनाने के लिए हमने बात करी थी कि कभी अभी अगर मार्केट में आप लॉन्च करेंगे तो आप एस टी पी की स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं। एस टी पी का मतलब है कि पहले आप मार्केट के सेगमेंट्स बनाएंगे, क्योंकि कोई भी कंपनी ऐसी नहीं है जो पूरे जितने भी हमारे कंज्यूमर्स हैं या कस्टमर्स हैं उनकी डिमांड को फुलफिल कर सकें, क्योंकि कस्टमर्स की डिमांड क्या है, अलग है, वांट्स अलग हैं, टेस्ट अलग है, एक्सपेक्टेशंस अलग हैं, उनकी परसेप्शंस अलग हैं या साइकोलॉजी अलग है, लाइफस्टाइल अलग है। तो हर एक कस्टमर की डिमांड दूसरे कस्टमर से अलग है। तो आप सभी कस्टमर्स की डिमांड को तो पूरा नहीं कर सकते। उसमें से आप क्या करते हैं, एक मार्केट के सेगमेंट को सेलेक्ट करते हैं। उस मार्केट के सेगमेंट को सेलेक्ट करके उसमें भी आप एक टारगेट मार्केट को सेलेक्ट करते हैं कि ये मेरा सेगमेंट है, इस सेगमेंट में भी मैं किसको टारगेट करूंगा, किसके लिए मैं प्रोडक्ट बनाऊंगा। जैसे आपने सेगमेंट चूज करा कि मैं बच्चों के लिए कपड़े तैयार करूंगा, लेकिन अब उन बच्चों वाले सेगमेंट में भी आपको टारगेट करना है कि भी आप लड़कों के लिए करेंगे या लड़कियों के लिए, कितनी एज वाले लड़के और लड़कियों के लिए करेंगे। तो ये हमने सेगमेंट बनाया कि भी हम बच्चों के कपड़े बनाएंगे, वो सेगमेंट आपका तैयार हो गया, तो फिर आपको टारगेट मार्केट भी चूज करना है। अब आपको ब्रांड एस्टेब्लिश करनी है आपकी। तो सेगमेंट हो गया, टारगेट हो गया, दो चीजें होगी। फिर आप क्या करेंगे, ब्रांड की पोजीशनिंग करेंगे। इसलिए हमने यूज किया था S T P, segment, target, segmentation, targeting और पोजीशनिंग। ब्रांड को पोजीशन कर लिया। फिर एक और चैप्टर है ब्रांड से अलग, ब्रांड से ही रिलेटेड, जो है ब्रांड इक्विटी, कि ब्रांड की इक्विटी कैसे क्रिएट करेंगे। ब्रांड से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स इस चैप्टर में आपको मिलेंगे। और फोर्थ हम देखेंगे कि जब आप ब्रांड की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली मार्केट में कंपटीशन है, और जो कंपटीशन मेन प्ले किया जा रहा है मार्केट में वो ब्रांड के बेसिस पे किया जाता है। तो addressing competition and driving growth. तो ये देखें कि ये जो ब्रांड से रिलेटेड चैप्टर्स हैं, क्या ये किसी भी और चैप्टर से रिलेटेड हैं? नहीं। तो इसलिए ज़रूरी नहीं कि भी आप इनको सीरीज़ वाइज ही पढ़ें कि भी आपने फर्स्ट चैप्टर किया, फिर second, third, fourth, fifth, sixth, ऐसे ही आप इस सीरीज़ में इसको कंटिन्यू करें। तो फिलिप कोटलर को कवर करने का बेस्ट तरीका जो मुझे लगता है या मैंने जिस तरीके से पढ़ी है फिलिप कोटलर, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आपकी भी उससे हेल्प हो। तो फिर आप क्या कर सकते हैं, जो ब्रांड से रिलेटेड चार चैप्टर्स हैं इनको आप कवर कर लें लास्ट में। तो ये देखें कि भी आपका जो पार्ट फोर्थ है ये भी कवर हो गया। क्लियर? तो अब आप अगर देखना चाहें तो आप खुद देखें कि भी आपने क्या किया, पार्ट वन कर लिया जिसमें मार्केटिंग से रिलेटेड तीन चैप्टर्स हैं। फिर आपने पार्ट फाइव कर लिया जिसमें हमारे पास प्रोडक्ट के तीन और प्राइस का एक चैप्टर है। फिर आपने सिक्स्थ पार्ट को कवर कर लिया जिसमें प्रमोशन से रिलेटेड आपके पास चैप्टर्स हैं चार। फिर आपने प्लेस से रिलेटेड चैप्टर्स को कवर कर लिया जो आपके पास दो चैप्टर्स हैं। फिर आपने लॉन्ग रन में कैसे सक्सेसफुल हो सकते हैं उस चैप्टर को कवर कर लिया, लॉन्ग रन वाले को, जिसका एक ही चैप्टर है पार्ट एट। उसके बाद अब देखो आप क्या कर रहे हैं, सीरीज वाइज चल रहे हैं। मार्केटिंग का बेसिक करके आपने प्रोडक्ट का करा, प्रोडक्ट का करके आपने प्लेस को कवर किया, प्रमोशन को और प्राइस को, प्रमोशन को और प्लेस को। फिर लॉन्ग रन के लिए पार्ट टू में जब आप आए तो आपने रिसर्च को कवर किया, मार्केट को, कि मार्केट से कैसे इंफॉर्मेशन गेन करनी है, कैसे डिमांड को फोरकास्ट करना है या कैसे मार्केटिंग रिसर्च के तरीके हैं। फिर दो चैप्टर्स को कवर करने के बाद आप पार्ट थर्ड पे आए। पार्ट थर्ड में आपने देखा अलग अलग कंज्यूमर्स को या कस्टमर्स को। हमारे कस्टमर्स कौन हो सकते हैं, कंज्यूमर हो सकता है, बिजनेस मार्केट हो सकती है या ग्लोबल हो सकती है। इन तीनों चैप्टर्स को जो हमारे कस्टमर से रिलेटेड है उनको कवर किया। और फोर्थ में आपने क्या किया, फोर्थ पार्ट में आपने ब्रांड से रिलेटेड चार चैप्टर्स को कवर किया। तो ये एक तरीका है फिलिप कोटलर को कवर करने का, या अगर आप फिलिप कोटलर से मार्केटिंग मैनेजमेंट को इजीली स्टडी करना चाहते हैं तो आप इस पैटर्न को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि इसी पैटर्न के थ्रू मैंने फिलिप कोटलर को कवर करा है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, आपकी हेल्प हुई है, तो प्लीज़ वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करो। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और उन सभी बच्चों के लिए जिनके मेरे पास कमेंट्स आते हैं deesha classes पर, जो मेरी वीडियोस को देखते हैं कि मैम आपने फर्स्ट सेकंड चैप्टर के बाद सीधा थर्टीन चैप्टर करवा दिया, तो फर्स्ट सेकंड चैप्टर के बाद मैंने क्या करवा रखा है, थर्टीन चैप्टर करवा रखा है। तो उनके मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि मैम थर्ड से लेके ट्वेल्थ चैप्टर तक मिसिंग है। तो वो मिसिंग नहीं है, एक पैटर्न है, एक तरीका है फिलिप कोटलर को कवर करने का, उसी तरीके से मैं आपको कवर करवा रही हूँ। उसके बाद हम इन चैप्टर्स को भी कवर करेंगे। तो प्लीज़ कमेंट्स मत करा करो कि मैम थर्टीन से लेके ट्वेल्थ चैप्टर तक मिसिंग है या इन चैप्टर्स पे वीडियो बना दो। मेरे पास बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि मैम फिफ्थ चैप्टर स्टार्ट करवा दो या मार्केटिंग रिसर्च वाला चैप्टर करवा दो पहले। तो उन सभी बच्चों के लिए मैं यही कहना चाहूँगी कि भी एक पैटर्न को फॉलो करके हम फिलिप कोटलर को कवर कर रहे हैं, जो मैंने आज आपको बताया है, जिससे सबके लिए फिलिप कोटलर को समझना इजी है कि भी किस पैटर्न से फिलिप कोटलर को पढ़ना चाहिए। तो इसीलिए प्लीज़ कमेंट मत करा करो इस चीज़ के लिए कि मैम ये चैप्टर करवा दो, ये चैप्टर करवा दो, क्योंकि बीच में हम कोई भी चैप्टर नहीं छोड़ सकते। जो हमने स्टार्ट कर रखा है उसी चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद और इस पैटर्न को फॉलो करके ही हम चैप्टर्स को कवर करेंगे।
Thank you for watching and please आप सभी से बस एक ही रिक्वेस्ट है, मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ तो आप सभी इन रिटर्न बस वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करो, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.